बच्चों, पहली बात तो थैंक यू सो मच, आप बहुत टाइमली वीडियो देख लेते हो, फटाफट नोट्स बना लेते हो, इसलिए मैं आपको ये वीडियो सेंड कर रही हूँ। तो आज हम इस वीडियो में क्या करेंगे, ई व्यवसाय और पारंपरिक व्यवसाय में अंतर, जो कि हमारे इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। और हमने सीखा है कि जब भी हम अंतर लिखते हैं तो अंतर के लिए हम बनाते हैं एक टेबल, और टेबल में बनाएंगे कितने कॉलम्स, तीन कॉलम्स। पहला कॉलम आधार का, दूसरा कॉलम ई व्यवसाय, तीसरा कॉलम पारंपरिक व्यवसाय। तो पहले वीडियो को पॉज करके एक लंबा सा कॉलम बना लो, दस पॉइंट्स हैं जो हम डिस्कस करेंगे, तो पूरे पेज पे बना लो आप इस कॉलम्स को, हो सकता है दो पेज भी लग जाएं आपके। ओके, वीडियो को पॉज करो और कॉलम बना के फिर टेबल बनाकर फिर दोबारा से वीडियो शुरू करो। नाउ सबसे पहला, निर्माण में आसानी। ई व्यवसाय और पारंपरिक। पहले तो आपको क्लियर है पारंपरिक व्यवसाय का मतलब क्या है, जो अपने आसपास आप और हम व्यवसाय देखते चले आ रहे हैं, जिन व्यवसायों को देखते हुए हम बड़े हुए हैं, उन सबको हम पारंपरिक व्यवसाय बोलते हैं। अपने आसपास में जो दुकान देखते हैं, हम परचून की दुकान देख रहे हैं, स्टोर्स देख रहे हैं जहाँ पर जाकर हम सामान खरीद सकते हैं, तो उनको हम पारंपरिक व्यवसाय का नाम दे रहे हैं। और ई व्यवसाय तो हमने डिस्कस किया ही था पिछली वीडियोस में कि कंप्यूटर और इंटरनेट के प्रयोग से जब भी हम कोई वस्तुओं का लेन देन कर रहे हैं, कोई ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं, तो उसको हम ई व्यवसाय की श्रेणी में डालते हैं। ऑल राइट, तो निर्माण में आसानी, देखो ई व्यवसाय का निर्माण अपेक्षाकृत सरल होता है और पारंपरिक व्यवसाय का निर्माण थोड़ा सा कठिन होता है, क्योंकि उसमें थोड़ी औपचारिकताएं भी हैं और कुछ रिसोर्सेज भी हमें ज़्यादा कलेक्ट करने होते हैं ई व्यवसाय के मुकाबले। सेकंड पॉइंट, भौतिक उपस्थिति। भौतिक उपस्थिति का मतलब है फिजिकल एग्जिस्टेंस होना ज़रूरी है क्या क्रेता और विक्रेता की, या आमने सामने नहीं भी होंगे तब भी बिजनेस हो जाएगा। दोनों में से ई व्यवसाय और पारंपरिक व्यवसाय, दोनों में से किसमें क्रेता और विक्रेता को आमने सामने होना जरूरी होता है? ई सॉरी पारंपरिक व्यवसाय में। अगर पारंपरिक व्यवसाय में क्रेता विक्रेता आमने सामने नहीं है तो सामान बेचना खरीदना नहीं हो सकता है, लेकिन ई व्यवसाय में क्रेता और विक्रेता की भौतिक उपस्थिति आवश्यक नहीं होती है, जबकि पारंपरिक व्यवसाय में क्रेता और विक्रेता की भौतिक उपस्थिति आवश्यक होती है। देखो जो भी मेन वर्ड है उसको अंडरलाइन कर दो, उससे क्या होगा, जब आपका पेपर चेक होने जाएगा तो एग्जामिनर पूरा सेंटेंस नहीं पढ़ेगा, जो मेन बात है उसको रीड करके वो आपको मार्क्स दे देंगे। थर्ड पॉइंट, प्रचालन लागत, ऑपरेटिंग कॉस्ट। ई व्यवसाय के संचालन में, क्योंकि ई व्यवसाय में ना तो हमें बहुत ज़्यादा स्थायी संपत्तियां इकट्ठी करने की आवश्यकता होती है, ना ही हमें बहुत ज़्यादा माल को स्टॉक करने की आवश्यकता होती है, इसलिए संपत्तियों का डेप्रिसिएशन, माल की वेस्टेज की लागत, इस तरह के जो खर्चे होते हैं वो भी कम हो जाते हैं। तो इस वजह से ई व्यवसाय की जो प्रचालन लागत है, जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है, वो कम होती है। जबकि अगर पारंपरिक व्यवसाय में हम देखें तो पारंपरिक व्यवसाय में संपत्ति और संग्रहण दोनों की आवश्यकता अधिक होती है, इसलिए प्रचालन लागत भी अधिक होती है। तो यहाँ पे कम को अंडरलाइन कर लो और यहाँ पर अधिक को अंडरलाइन कर लो। पहले वीडियो को पॉज करके धीरे धीरे इसको नोट करते जाना।
फोर्थ पॉइंट, पूर्तिकर्ताओं और ग्राहकों से संपर्क। आपूर्तिकर्ताओं और ग्राहकों से, यानी कि कस्टमर से आप कैसे मीट करते हैं, कैसे मिलते हैं, जो सप्लायर्स हैं उनसे कैसे मिलते हैं। ई व्यवसाय में आपूर्तिकर्ताओं और ग्राहकों से अप्रत्यक्ष संबंध होता है, इनडायरेक्ट, सामने नहीं, मीडिएटर्स के माध्यम से इनडायरेक्टली रिलेशन होता है। जबकि पारंपरिक व्यवसाय में पूर्तिकर्ताओं और ग्राहकों से प्रत्यक्ष संबंध होता है, आमने सामने। ठीक है, तो यहाँ पर अप्रत्यक्ष को अंडरलाइन कर लो, यहाँ पर प्रत्यक्ष को अंडरलाइन कर लो। फिफ्थ पॉइंट, अगर यहाँ तक ना किया हो तो वीडियो को पहले पॉज कर लो, ये चारों पॉइंट्स लिख लो, फिर फिफ्थ पॉइंट की तरफ चलते हैं। पांचवा पॉइंट है आवश्यकताओं की पूर्ति में लगने वाला समय। जो हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं, जो कस्टमर्स की रिक्वायरमेंट है, उनको पूरा करने में कि कहाँ पर ज़्यादा समय लगता है, कहाँ पे कम समय लगता है। देखिए, ई व्यवसाय में आवश्यकताओं की पूर्ति करने में अगर हम पारंपरिक व्यवसाय से तुलना करें तो अपेक्षाकृत कम समय लगता है, जबकि पारंपरिक व्यवसाय में आप आवश्यकताओं की पूर्ति करने में अधिक समय लग सकता है। सिक्स पॉइंट, व्यवसाय की प्रक्रिया या व्यवसाय का चक्र। देखिए, व्यवसाय का चक्र या व्यवसाय की प्रक्रिया, ई व्यवसाय में कंपैरेटिवली छोटा व्यवसाय चक्र होता है, जबकि पारंपरिक व्यवसाय में लंबा व्यवसाय चक्र होता है, ज़्यादा लंबा चौड़ा प्रोसीजर होता है जिसको फॉलो किया जाता है। सातवां पॉइंट, अंतर्व्यक्तिक स्पर्श। अंतर्व्यक्तिक स्पर्श, देखो ये जो पॉइंट्स हैं ये इंटर रिलेटेड हैं, पहले भी ये पॉइंट आ चुके हैं, क्योंकि ई व्यवसाय में आमने सामने नहीं है, अप्रत्यक्ष लेन देन है, इसलिए क्योंकि ग्राहक या फिर क्रेता और विक्रेता क्योंकि आमने सामने नहीं है, इसलिए उनका अंतर्व्यक्तिक संपर्क भी बहुत कम होता है। लेन देन अप्रत्यक्ष है, इसीलिए अंतर्व्यक्तिक स्पर्श कम है, जबकि पारंपरिक व्यवसाय में लेन देन आमने सामने होता है, तो इसीलिए अंतर्व्यक्तिक स्पर्श भी ज्यादा होता है comparatively as compare to E business. Note कर लीजिए इसको। नेक्स्ट आठवां पॉइंट है वैश्वीकरण। क्या लगता है अपना ई व्यवसाय वाला जल्दी वर्ल्ड ओवर फेमस हो जाएगा या अपना पारंपरिक व्यवसाय वाला परचून की दुकान वाला जल्दी फेमस होएगा? डेफिनेटली ई व्यवसाय में वैश्वीकरण आसान होता है और तीव्र होता है, फास्ट होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि ई व्यवसाय सीमा विहीन है, ग्राहक संसार के किसी भी विक्रेता को ढूंढ सकता है और सेलर भी संसार के किसी भी बायर को ढूंढ सकता है। तो ई व्यवसाय सीमा विहीन होने के कारण इसमें वैश्वीकरण सरल और तीव्र होता है, जबकि पारंपरिक व्यवसाय में वैश्वीकरण में समय लगता है और कम भी होता है, इतना इजी नहीं होता है वैश्वीकरण पारंपरिक व्यवसाय में। तो यहाँ पर अंडरलाइन कर लीजिए सरल और तीव्र को, और पारंपरिक व्यवसाय में समय लगता है और कम को अंडरलाइन कर लीजिए। नौवा पॉइंट, मानव पूंजी की प्रकृति, किस तरह के लोगों से हम BUSINESS चला सकते हैं। ई व्यवसाय और पारंपरिक व्यवसाय दोनों में से ज़्यादा ट्रेंड आदमी कहाँ पर चाहिए हमें? ई व्यवसाय में। तो ई व्यवसाय में कुशल, पेशेवर और योग्य कर्मचारियों की आवश्यकता होती है, जबकि पारंपरिक व्यवसाय में अकुशल या अर्धकुशल कार्यबल से भी काम चलाया जा सकता है। अगर हमें कंप्यूटर चलाना नहीं भी आता है, हमारे परचून की दुकान वाले अंकल को कंप्यूटर चलाना नहीं भी आता है, तब भी हो सकता है कि हमारे एरिया में उनकी दुकान सबसे अच्छी चलती हो। तो पारंपरिक व्यवसाय में कोई व्यक्ति को बहुत ज़्यादा कुशल होना ज़रूरी नहीं है, कोई कोई विशेष योग्यता की आवश्यकता नहीं है। एक अर्धकुशल या अकुशल व्यक्ति भी पारंपरिक व्यवसाय को चला सकता है। नेक्स्ट is जोखिम, कहाँ पे रिस्क ज़्यादा है? E-BUSINESS में, ई व्यवसाय में। मंगाई तो इतनी लंबी टेबल, फोटो तो इतनी लंबी टेबल की लग रही थी, लेकिन जब घर में आई तो वो इतनी सी टेबल थी। तो हैरानी हुई कि ये बच्चों के खेलने की टेबल है या हमारे इस्तेमाल करने की टेबल है। तो क्योंकि यहाँ पर दोनों पक्ष जो होते हैं आमने सामने नहीं है, फिर कई बार क्या होता है नाम नहीं पता एक दूसरे का, तो ऐसे में जोखिम कंपैरेटिवली ज़्यादा हो जाता है। वैसे अगर देखा जाए तो अगर हम चुनिंदा वेबसाइट से अपना सामान मंगाते हैं, फ्लिपकार्ट है, अमेज़ॉन है, अगर हम इन वेबसाइट से सामान मंगाते भी हैं तो क्वालिटी की भी गारंटी होती है, और साथ ही अगर कोई सामान ख़राब भी निकलता है तो हम जब भी चाहें उसको वापस कर सकते हैं। रिटर्न पॉलिसी होती है, आपने देखा होगा कभी ना कभी सामान मंगाया होगा तो कैसा एक्सपीरियंस रहा ज़रूर कमेंट्स में बताना। और पारंपरिक व्यवसाय में आमने सामने संपर्क और लेन देन होने के कारण जोखिम कम होता है। तो ई व्यवसाय और पारंपरिक व्यवसाय में यहाँ पर रिस्क ज़्यादा, यहाँ पर रिस्क कम। फिर भी इतने सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस करे, आपको क्या लगता है ई व्यवसाय और पारंपरिक व्यवसाय में आज की डेट में दोनों में से क्या चीज़ है जो हमारे ज़्यादा काम आई है? कमेंट बॉक्स में मुझे मेंशन करके बताओ बेटा। और एक बार ई व्यवसाय और पारंपरिक व्यवसाय में अंतर को फटाफट रिपीट करते हैं। पहला पॉइंट निर्माण, ई व्यवसाय सरल, पारंपरिक व्यवसाय कठिन। दूसरा भौतिक उपस्थिति, ई व्यवसाय में आवश्यक नहीं, पारंपरिक व्यवसाय में आवश्यक है। प्रचालन लागत ई व्यवसाय में कम, पारंपरिक व्यवसाय में ज़्यादा। आपूर्तिकर्ताओं से संबंध ई व्यवसाय में अप्रत्यक्ष, पारंपरिक व्यवसाय में प्रत्यक्ष यानी कि आमने सामने। आवश्यकताओं को पूरा होने में लगने वाला समय ई व्यवसाय में कम समय लगता है, पारंपरिक व्यवसाय में ज़्यादा समय लगता है। व्यवसाय प्रक्रिया, ई व्यवसाय की व्यवसाय प्रक्रिया कंपैरेटिवली छोटी होती है, इसीलिए आवश्यकताओं की पूर्ति में कम समय लगता है। इसका चक्र थोड़ा लंबा होता है, सामान प्रोड्यूसर से कंज्यूमर तक आने में समय लगता है, इसलिए यह व्यवसाय चक्र लंबा होता है। अंतर्व्यक्तिक स्पर्श, डेफिनेटली ई व्यवसाय में अंतर्व्यक्तिक स्पर्श नहीं होता या कम होता है, पारंपरिक व्यवसाय में ज़्यादा होता है।
वैश्वीकरण, ई व्यवसाय में सरल, पारंपरिक व्यवसाय में कठिन। मानव पूंजी की प्रकृति, कैसे लोगों की जरूरत है ई व्यवसाय में? कुशल, पेशेवर और योग्य। और पारंपरिक व्यवसाय में कैसे लोगों से काम चल जाएगा? अकुशल और अर्धकुशल लोगों से भी काम चल जाएगा। जोखिम ई व्यवसाय में ज़्यादा, पारंपरिक व्यवसाय में कम। फिर भी दोनों में से कौन सा व्यवसाय आपको ज़्यादा पसंद है, किससे आपको ज़्यादा बेनिफिट्स हुए हैं या भविष्य में आपको लगता है किससे ज़्यादा बेनिफिट्स होंगे, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताना है। Thank you so much, God bless you. ये हमारा चैप्टर यहीं फिनिश हो गया। अगली वीडियो में अगला चैप्टर लेंगे।